नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज यहाँ पे मैं डिस्कशन करने वाला हूँ एक ऐसे कंपनीज के बारे में जो देखा जाए तो टायर इंडस्ट्रीज में, मतलब टायर बनाने वाला जितने सारे कंपनीज है उनमें से इंडिया के थर्ड लार्जेस्ट कंपनी है। तो इस कंपनी में एक खासियत है, जो खासियत आप, आप शायद, शायद मैं 100% श्योर हूँ यहाँ पे 90% लोग नहीं जानते इस कंपनी का खासियत क्या है। और इस कंपनी के ऊपर बिग स्कैम हो गया था और उस स्कैम के जो कारण था वो है harshad mehta. आप सभी जानते हैं harshad mehta scam के बारे में, उनने कितने बड़े बैंकिंग स्कैम किए थे। तो इस कंपनी भी उस स्कैम के ऊपर शामिल था। तो चलो उसी के बारे में डिस्कस करूँगा, आपको भी बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलेगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और अभी तक आपने इस चैनल को मतलब TELEGRAM को भी ज्वाइन नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा, बहुत कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको जरूर मिलने वाला है। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। और हाँ, आप हमारा नया सीरीज जो है वो है स्टॉक मार्केट का जो शॉर्ट वीडियोस है उसके ऊपर भी आप जाकर देख सकते हैं। बहुत इन्फॉर्मेशन वीडियोस वहाँ पे आपको मिलेगा और वो भी एक मिनट के अंदर अंदर, तो ज़्यादा टाइम वहाँ पे नहीं लगेगा, जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले कंपनीज के बारे में बात करूँ तो कंपनी कौन सा है, कंपनी का नाम है Apollo Tyres. तो टायर्स इंडस्ट्रीज में बहुत बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं। तो टायर आप सभी जानते हैं, गाड़ी पेट्रोल में, पेट्रोल में चले कि डीजल में चले कि सीएनजी, साथ ही साथ पीएनजी, साथ ही साथ ईवीज में, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, कुछ भी हो, टायर्स के हमेशा जरूरत पड़ेगा ही पड़ेगा। टायर इंडस्ट्रीज में एक खासियत जो है, एक वीकनेस भी है, क्योंकि इसका जो रॉ मटेरियल्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट मतलब सॉरी इंपोर्ट करना पड़ता है, उसके लिए हाई कॉस्ट यहाँ पे पड़ जाता है। क्योंकि रॉ मटेरियल्स जैसे क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ जाना तो टायर इंडस्ट्रीज़ के लिए बहुत खतरा है, केमिकल इंडस्ट्रीज़ के प्राइस बढ़ जाना तो टायर इंडस्ट्री इंडस्ट्रीज़ के लिए खतरा है। तो टायर इंडस्ट्रीज़ में बहुत बड़े-बड़े प्लेयर्स हैं, उसमें से नंबर वन कौन है आप ध्यान से देखिएगा, नंबर वन है बालकिशन इंडस्ट्रीज़, जो हमेशा टक्कर चलते हैं किसके साथ, एमआरएफ के बाद। तो एमआरएफ और बालकिशन इंडस्ट्रीज हमेशा टक्कर लेकर चलता है, दोनों के ही टक्कर हमेशा चलते रहते हैं मार्केट कैप के हिसाब से। उसके बाद इसका नाम आता है Apollo Tyre, जिसके बारे में आज मैं डिस्कशन करूँगा। 20,500 करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है, उस हिसाब से बात करूँगा इस कंपनी के बारे में। तो यहाँ पे Apollo Tyre के ऊपर कौन सा गुड न्यूज़ है, कौन सा अपडेट है, चलो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैं कंपनी के ऊपर एनएसई के वेबसाइट के ऊपर जाना चाहूँगा। देखिए कंपनी के जो डेटा है, मैं डेटा आपको दिखा दूँ तो ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर में कंपनी हाई किए थे, उसके बाद फिर, फिर से नया हाई बनाने का कोशिश किया और यहाँ पे लो कितना था, यहाँ पे देखिए सेवेंथ मार्च में। तो आप ध्यान से देखिएगा कंपनी सिक्स मंथ के अंदर अंदर, सॉरी सिक्स नहीं, अराउंड अराउंड, अ, टेन मंथ के अंदर अंदर कंपनी आपको फिफ्टी टू वीक का हाई अचीवमेंट कर चुके हैं।
तो कितना, एक सौ पैंसठ से करीबन करीबन साढ़े तीन सौ रुपीज़ के आसपास। तो इसका मतलब आपका फंड का 80% रिटर्न कंपनी आपको दे चुके हैं। तो अभी जो जिस तरीके से कंपनी भाग रहा है, क्या उस बेसिस में डिलीवरी उठाई जा रहा है, वो भी तो देखना चाहिए। तो डिलीवरी मामले के बारे में बात करूँ तो मैं पिछले सालों का दिसंबर मंथ का डेटा आपके सामने में एक लेके आया हूँ। जो डेटा आपको यहाँ पे डिलीवरी का जो परसेंटेज दिख रहा है उसके बारे में मैं बात करूँ तो डिलीवरी मुझे उतना खास देखने को नहीं मिला। इसका मतलब स्टॉक में तो तेजी हो रहा है, स्टॉक तो 52 वीक का हाई ब्रेक कर रहा है, फिर भी इस कंपनी का जो ग्रोथ पोटेंशियल डिलीवरी में देखना चाहिए था वहाँ पे देखने को नहीं मिला। इसका मतलब यहाँ पे रिटेल पब्लिक बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहा है, कोई भी इंस्टीट्यूशन यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। तो ये एक वीकनेस भी है कंपनीज के लिए। कोई भी स्टॉक अगर भाग रहा है तो उसके पीछे लॉजिक आपको ढूंढना है। हाँ, आप कहेंगे सर क्या रिटेल पब्लिक एंटर हो रहा है, क्या स्टॉक आगे नहीं जा पाएंगे? ऐसे बिल्कुल भी नहीं। ऐसे मत समझ लेना कि रिटेल पब्लिक है, promote sorry F I S D S नहीं है तो कंपनी नहीं भागेंगे, ऐसे बिल्कुल मत सोचना। रिटेल पब्लिक भी इसको उठा सकते हैं। एक वीकनेस है क्या, कभी भी रिटेल पब्लिक को प्रॉफिट मिल गया, कोई मान के चलिए कोई एच एन आई कैटेगरीज लोगों ने इसको ज़्यादा से ज़्यादा बाई कर रहा है, तो उसको मान के चलिए उन्होंने यहाँ पे बाई किया, उसका प्रॉफिट टारगेट था यहाँ पे, तब जो प्रॉफिट वो एग्जिट करेगा मतलब बेचेगा माल, तो भारी भरकम गिरावट देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ as a short term traders के लिए, स्विंग टर्म स्विंग ट्रेडर्स के लिए हमेशा आप एंटी किसी भी जगह पे हो, स्टॉप लॉस आपको हमेशा होना चाहिए। तो इस कंपनी की एक बहुत बड़ा एंटी लेवल आ चुके हैं, तो आपके सामने मैं डिस्कस करूंगा और उस एंटी लेवल को आप जरूर चेकआउट कर सकते हैं और उसका स्टॉप लॉस भी आप मेंटेन करके काम कर सकते हैं। तो चलो उसी के बारे में डिस्कस करूंगा, उससे पहले कंपनी के कुछ जानकारी आपको दे दूं। तो जानकारी के बारे में सबसे जो पॉइंट्स मुझे आपको दिखाना है पहले, वो है कंपनी का जो जितने सारे कंपटीटर है उसके हिसाब से कंपनी का परफॉर्मेंस कितना अच्छा है। देखिए आप सभी जानते हैं Apollo Tyres हर इंडस्ट्रीज के टायर्स के ऊपर काम करते हैं। मान के चलिए टू व्हीलर, थ्री व्हीलर, साथ ही साथ पैसेंजर व्हीकल्स, साथ ही साथ हेवी व्हीकल्स, साथ ही साथ जितने सारे कंस्ट्रक्शन ऊपर काम होते हैं उसके ऊपर जितने सारे माइनिंग में जितने गाड़ियाँ चलते हैं, जितने एग्रीकल्चर में गाड़ियाँ चलते हैं, मान के चलिए ट्रैक्टर हो गया, तो इस तरीके से गाड़ी का टायर्स भी कौन बनाते हैं, Apollo Tyres बनाते हैं। तो आपको मैं जरूर कहूँगा Apollo Tyres के ऊपर फोकस रखिएगा, क्योंकि इस कंपनी अच्छा खासा एक परफॉर्मेंस भी कर रहा है। सबसे पहले बता दूं इसका मार्केट कैप टू सेल्स के हिसाब से तो कंपनी को एक रुपये कमाने के लिए पॉइंट एट नाइन पैसा देना पड़ रहा है, तो इसका मतलब सस्ते में ही देखने को मिला। कंपनी का ट्रेडेड रिसीवेबल मतलब कितने ट्रेड कंपनी रिसीव कर चुके हैं। देखिए जितना ट्रेड रिसीव करेगा मतलब जितना प्रोजेक्ट लेंगे उतना ही कंपनी को डिलीवरी करना पड़ेगा, उतना ही कंपनी को मैन्युफैक्चरिंग करना पड़ेगा। तो ट्रेडेड वैल्यू बाकी कंपनी से उसका जो दोनों कंपटीटर है उससे देखा जाए तो थोड़ा सा थोड़ा सा ज़्यादा है बालकिशन इंडस्ट्रीज से और एमआरएफ से थोड़ा सा कम है।
तो कंपनी का डेप्थ डेटोस डे कितना है वो सबसे इंपॉर्टेंस होते हैं। मुझे सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस लगा डेटोस डे Apollo Tyres का, मैं इसीलिए Apollo Tyres का बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। आप कहेंगे सर डेटोस डे क्या होते हैं? देखिए डेटोस डे होते हैं, मान के चलिए कंपनी ने कोई भी माल को सेल आउट किया, बेचा, तो एक दूसरे मतलब डीलरशिप को, कोई भी पब्लिक को बेचा, तो वो बेचने के बाद वो कितने दिनों के बाद कंपनी के हाथ में पैसा आ रहा है वही बताता है कि डेटोस डे। तो डेटोर्स के हाथ से कितने दिनों के पैसा आ रहा है वो आपको देखना चाहिए। तो कंपनी के जो पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस मुझे लगता है, कंपनी का profit and loss continuously company profit and loss तो मेंटेन करता है, रिटर्न भी अच्छा खासा कंपनी दे चुके हैं। साथ ही साथ कंपनी का कर्जे के बारे में बात करें तो कंपनी ने जो कर्जा लिया वो उतना ज़्यादा कर्जा नहीं है, फिर भी इसका कर्जे का जो परसेंटेज है आप देखेंगे पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट के आसपास है। तो कंपनी का कैश फ्लो देखेंगे तो कंपनी का कैश फ्लो हमेशा मेंटेन होता जा रहा है। ये सबसे बड़ा पॉजिटिव पॉइंट्स है कोई भी कंपनीज के लिए। तो जो चीज़ आपको मैं पहले बता चुका हूँ, जो harshad mehta जो स्कैम हुआ था, उनमें से इस कंपनी के ऊपर भी harshad mehta ने एक बहुत अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट करके रखे थे। और इस कंपनी का जो प्रमोटर है उनके साथ डायरेक्ट बात करके उन्होंने कहा था, मैं आपका कंपनी आज इतने लेवल में है, मैं इतने लेवल तक लेके जा सकता हूँ। तो वही कंपनी जो नाम है Apollo Tyres, क्योंकि आप खुद यहाँ पे देखेंगे आज भी harshad mehta का पास और उनके जो भैया थे उनके पास भी इस कंपनी का हिस्सेदारी है। आप ध्यान से पब्लिक के ऊपर जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं harshad mehta ग्रुप। तो harshad mehta ग्रुप के पास कितना तीन परसेंट का होल्डिंग था, तो टू पॉइंट नाइन थ्री परसेंट का होल्डिंग था। उसके बाद उन पूरा के पूरा माल बेचा गया। उसके भाई अश्विन, आप सभी जानते हैं अश्विन जी, उनके पास भी कितना आज भी होल्डिंग है टू पॉइंट वन थ्री परसेंट का। तो सोचिए, तो कंपनी में आज इतना बड़ा होने के पीछे harshad mehta के भी हाथ है। आज एसीसी इतना बड़ा क्यों हो गया, उसके पीछे भी harshad mehta का हाथ है। तो एसबीआई भी आज इतना कि लोगों के मन में फोकस में क्यों है, क्योंकि उस उनके भी harshad mehta के ही हाथ है। तो जब कोई कंपनी के ऊपर स्कैम होते हैं, आपको लगता है वो स्कैम तो हुआ है, फिर भी वो कंपनी सबसे ज़्यादा पॉपुलर हो जाता है। देखिए बहुत सारे लोगों को क्रिटिसाइड किया जाता है सोशल मीडिया में, तो ये भी एक ऑब्वियसली उस लोगों के लिए एक नेगेटिव बात है, और, और एक बात भी पॉजिटिव भी है, वो लोग सोशल मीडिया में फेमस भी हो जाता है। तो सेम टू सेम इस कंपनी का हालत भी उसी तरीके से देखने को मिला। तो चलो अब चार्ट पैटर्न के बारे में दिखा देता हूँ। बहुत बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला। देखिए मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, कोई भी स्टॉक अगर प्रीवियस कोई भी बिग रेजिस्टेंस और बिग सप्लाई जोन को ब्रेकआउट कर चुके हैं तो सोचना।
एक बहुत बड़ा रैली देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बिग रेजिस्टेंस था और साथ ही साथ सप्लाई जोन भी था, क्योंकि यहाँ से बिग क्रैश देखने को मिला, उसके बाद रिकवरी भी अच्छा खासा किया है। तो रिकवरी जो किया है, यहाँ पे देखिए रिकवरी जो हुआ है तो हायर हाई होकर रिकवरी हुआ है। मैं आपको बोलूँगा यहाँ पे जो ब्रेकआउट है, यहाँ पे जो ब्रेकआउट है वो ब्रेकआउट इस कैंडल ने दिया है, क्योंकि बहुत दिन तक यहाँ कंसोलिडेट किया, उसके बाद डायरेक्ट ब्रेकआउट हुआ। तो इस ब्रेकआउट के ऊपर एंटर मत हो जाइएगा। मैं आपको एंटर हमेशा बोलता हूँ, जब कोई रिट्रेसमेंट दिखेगा उसके बाद वही लेवल को टच करने के बाद ब्रेकआउट होगा तो एंटर होना। मैं एंटर होने के लिए अभी भी नहीं कहूँगा। इसके ऊपर एक ग्रीन जैसे कैंडल आपको दिखना चाहिए, उसके ऊपर आप एंटर जरूर हो जाइएगा। तो इसके ऊपर ग्रीन कैंडल मतलब आपको मैं यहाँ पे 331 इस लेवल के ऊपर एक ग्रीन कैंडल होना चाहिए, उसके ऊपर आपको एंटर होना है। और फिर भी उसका विक्स ऊपर कम होना चाहिए, नीचे विक्स ज़्यादा हो तो और भी अच्छा है। साथ ही साथ आपका स्टॉप लॉस रहेगा इसके नीचे, और आप सेफ स्टॉप लॉस मतलब इसके नीचे रख सकते हैं। और यहाँ पे अगर एंटर आप होते हैं तो ये जो रेंज है इस रेंज के मार्क कर लीजिएगा, उसके बाद इसको one is to three ratio का टारगेट रखकर आप काम कर सकते हैं। इसका मतलब आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे वन होगा और आपका टारगेट यहाँ से तीन गुना होना चाहिए। अगर इसका स्टॉप लॉस हो जाता है तो प्लीज़ स्टॉप लॉस जरूर लीजिएगा, क्योंकि स्टॉप लॉस मेंटेन करके आपको short term swing term term trading करना चाहिए। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। तो मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करना। इसी तरीके से कंटिन्यूसली वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए। Bye bye.